हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education plus job पर। आज अपन इस वीडियो में बात करें राजस्थान सीएचओ भर्ती से जुड़ी हुई कई खबरें सामने आ रही है, जिससे विद्यार्थियों के अंदर कई प्रकार की शंकाएं उत्पन्न हो रही है। जो अभी की खबर सामने आ रही है उसके अंदर आप लोगों को बता दें कि विभाग ने फिर से रिजल्ट में टालम टोली करते हुए कह दिया है कि रिजल्ट अगले सात दिनों में कभी भी जारी कर दिया जा सकता है। इस खबर से किसी प्रकार की संतुष्टि किसी छात्र में देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि इसी तरीके का बयान जो है विभाग के द्वारा पहले भी जारी किया गया था। तो विभाग की बातों पर अब छात्रों को किसी प्रकार का कोई विश्वास नहीं है। छात्र चाहते हैं कि अब तुरंत जब सब चीज़ें हो गई है, इतना समय हो गया है, तो रिजल्ट को जारी कर देना चाहिए। तो इसी प्रकार के कुछ सवाल है छात्रों के, उनमें से हमने टॉप पाँच पाँच सवाल है जो ऐसे हर किसी छात्र के मन में होंगे, उन सवालों को लिया है और उनके बारे में विस्तार से जानकारी दी है आप लोगों को। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होने वाला है। और अगर वीडियो पसंद आए आप लोगों को तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों को पल पल की अपडेट देंगे सीएचओ के बारे में, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
तो अब जो वीडियो के अंदर थोड़ी आवाज़ है वो थोड़ी तेज हो जाएगी, उसकी स्पीड बढ़ा दी जाएगी, क्योंकि आप लोगों को कम से कम समय में अधिक से अधिक जानकारी दे पाएँ। तो अब उन पाँच सवालों के बारे में बात कर लेते हैं जो सीएचओ की तैयारी कर रहे हैं, हर अभ्यर्थी के मन में कहीं ना कहीं उठ रहे हैं इस वक्त। तो उन सवालों में अगर अपन पहला सवाल देखें तो कल भरत बेनीवाल धरने पर नहीं आए थे, तो क्या वो इससे अलग हो रहे हैं? बहुत सारे अभ्यर्थियों के मन में ये चीज़ चल रही है कि भरत बेनीवाल की सक्रियता कम क्यों हो रही है, इसके बारे में अपन संपूर्ण में जानकारी लेंगे। कुछ लोग इस भर्ती से जो हो रही गड़बड़ियों को लेकर किरोड़ी लाल मीणा जी को ज्ञापन देने वाले हैं, तो क्या अब उनकी भी एंट्री इस आंदोलन में हो रही है? तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण सवाल है कि क्या एनएचएम द्वारा सीटें बेची जा रही है? बहुत से स्टूडेंट जो अलग अलग जगह कमेंट कर रहे हैं कि सीटें बिक रही है, बिक रही है, तो उसके बारे में अपन संपूर्ण जानकारी लेंगे। चौथा जो सवाल है उसके अंदर अभी एक दो दिन पहले ही विभाग के द्वारा एक स्टेटमेंट जारी किया गया जिसमें उन्होंने जानकारी दी है कि हज़ार बच्चों ने रोल नंबर गलत भर दिए हैं, तो क्या इसमें कितनी सच्चाई है इसके बारे में पूरी बात करेंगे। क्या इसमें भी कोई विभाग की चाल है? पांचवा जो सबसे मेन सवाल है उसके अंदर आप लोग सारे इसी चीज़ का इंतजार कर रहे हैं कि रिजल्ट कब आएगा, उसके बारे में क्या जानकारी है, कब तक रिजल्ट आ सकता है, उसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, हर विश्लेषण को देखिएगा और अंत में अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। हम यहाँ आप लोगों को वही न्यूज़ देते हैं जो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो, जिसका जानना आप लोगों के लिए उतना ही जरूरी है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, हम हर सवाल को अपने पूरे विस्तार से समझेंगे इसके अंदर। अब अगर बात करें पहले डाउट की कि क्या भरत बेनीवाल इस आंदोलन से हट रहे हैं, तो इस बारे में अगर अपन बात करें तो कल के दिन में जब आंदोलन चल रहा था तो छात्र, पहली बात तो छात्र जो थे वो बहुत ही कम मात्रा में आए थे, कम से कम पंद्रह से बीस छात्र ही वहाँ पर मौजूद थे, लेकिन बेनीवाल भी उस आंदोलन में नहीं आए थे। लेकिन बेनीवाल ने शाम को फेसबुक पर लाइव आकर यह बताया था कि अगर रिजल्ट दो से तीन दिनों के अंदर जारी नहीं किया गया तो वो अनिश्चितकालीन के अंदर धरने का, अनिश्चितकालीन के लिए धरने का आयोजन करेंगे, यानी वो इस आंदोलन से बिल्कुल अलग नहीं हुए हैं। लेकिन जो छात्र है वो उनको कल की अनुपस्थिति रास नहीं आ रही है, यानी कि जो कल भरत बेनीवाल नहीं आए थे, छात्रों के मन में कहीं ना कहीं ये सवाल उठ रहा है कि वो अब इस आंदोलन से दूर हो रहे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। उन्होंने बताया है, बल्कि उन्होंने कल एक और ट्वीट किया है अपना और उसके अंदर जानकारी दी है कि अगर रिजल्ट जारी नहीं किया जाता है तो बारह से लेकर पंद्रह जनवरी के बीच वो सिविल लाइन्स के अंदर धरना देंगे और जो मुख्यमंत्री का आवास है उसका घेराव भी वो लोग करेंगे। अगर मैं अपनी राय दूं तो मुझे नहीं लग रहा है कि भरत बेनीवाल जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक आप लोगों से अलग होंगे, वो इस धरने से जुड़े हुए रहेंगे, इस आंदोलन से जुड़े हुए रहेंगे और आपकी मांगों को सरकार और विभाग के सामने रखते रहेंगे। तो वो इस आंदोलन से निश्चित तौर पर अभी, अभी तक तो जुड़े हुए बिल्कुल साफ नजर आ रहे हैं। दूसरा जो सवाल है वो है कि क्या अब होगी किरोड़ी लाल मीणा जी की एंट्री? तो इस खबर को लेकर काफी संशय बना हुआ है, यानी कि यहाँ तक कि छात्र भी दो भागों में बटे हुए हैं। पहले वो है जो किरोड़ी लाल मीणा जी के द्वारा जेई भर्ती को कैंसिल करवाने को लेकर काफी प्रभावित है और उनका मानना है कि अगर किरोड़ी लाल मीणा जी उसी प्रकार से सरकार और विभाग के सामने हमारी समस्याओं को रखते हैं तो निश्चित तौर पर कोई ना कोई इसका हल जरूर निकलेगा। दूसरी तरफ से वे छात्र है जिनका मानना है कि अगर किरोड़ी लाल मीणा जी इस आंदोलन में जुड़ जाते हैं तो इसका राजनीतिकरण हो जाएगा। यानी कि छात्रों के मन में दोनों प्रकार के भेदभाव चल रहे हैं। आपका क्या मानना है इस पर आप कमेंट जरूर करके बताइएगा। लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है, अगर छात्र किरोड़ी लाल मीणा जी के पास गए मदद मांगने तो निश्चित तौर पर उनको मदद मिलेगी वहाँ से और वो सहयोग करने के लिए सामने आएंगे। तो इसका, इस आंदोलन पर उस चीज़ का किस प्रकार से फर्क पड़ता है वो लोग आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। यानी कि अभी तक किरोड़ी लाल मीणा जी की कोई एंट्री नहीं हुई है, लेकिन अगर छात्र चाहेंगे और उनको ज्ञापन देंगे तो मुझे लगता है कि वो इस आंदोलन से जरूर जुड़ेंगे और इसका क्या प्रभाव रहता है वो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तीसरा और सबसे मेन सवाल जो हर एक अभ्यर्थी के मन में इस वक्त चल रहा है कि क्या एनएचएम स्वयं ही सीटें बेचने का काम कर रही है। लगभग हर छात्र यही मान रहा है कि रिजल्ट में इतनी देरी विभाग के मन में कहीं ना कहीं चोरी को दिखाने का काम कर रही है और इन सभी लोगों ने यही मान लिया है कि अब विभाग स्वयं ही सीटें बेच रही है। विभाग के स्वयं सीटें बेचने का जो काम चल रहा है उसके अंदर अभी अपन को अपनी राय नहीं रख सकते हैं क्योंकि इसको लेकर कोई विशेष सबूत अपने पास नहीं है, तो इतना बड़ा इल्जाम हम विभाग के सीधे तौर पर नहीं लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी कुछ बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो अलग अलग जगह पर अपने अपने कमेंट कर रहे हैं, अलग अलग वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे हैं कि विभाग स्वयं ही सीटों को बेचने का काम कर रही है, इसीलिए ये सब देरियाँ चल रही है। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं, आप लोग अपनी ईमानदारी से, बिल्कुल ईमानदारी से अपनी राय अपने यहाँ अपने चैनल पे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। प्लीज़ कमेंट करिएगा और बताइएगा कि आपको भी ये लग रहा है कि विभाग ही स्वयं अब सीटें बेचने का काम कर रही है। अब अगला जो सवाल है वो एनएचएम की एक प्रेस नोट के ऊपर आधारित है, जिसके अंदर उन्होंने पाँच तारीख की ये प्रेस नोट है जिसके अंदर उन्होंने बताया कि एक हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने रोल नंबर गलत भरने में बड़ी चूक कर दी है। यानी कि ओएमआर सीट के अंदर जो रोल नंबर भरने हैं उनमें काफ़ी गलतियां कर दी है। लगभग एक हज़ार अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने ये गलतियां करी है, जिससे बचने के लिए हाई लेवल पर मंथन हुआ है और ऐसे प्रकरणों में ओएमआर में लिखे गए रोल नंबर मान्य कर दिए गए हैं। तो इसको लेकर भी कई लोगों में आपत्ति है कि आप लोगों ने रोल नंबर मान्य क्यों कर दिया जब गलत है तो। और कुछ लोगों का यह मानना है कि ये सब ऐसा कुछ नहीं हुआ, एक हज़ार से अधिक अभ्यर्थी जो है वो कैसे गलत कर सकते हैं, यानी इतनी बड़ी मात्रा में लोग अपने रोल नंबर ही कैसे गलत भर सकते हैं जबकि वो इतने बड़े लेवल का एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं। तो काफ़ी अभ्यर्थियों का यह मानना है कि जो ये एग्जाम के अंदर जो रोल नंबर गलत भरने की जो कवायद अभी एनएचएम ने लगवाई है वो सिर्फ एक बहाना है रिजल्ट को देर करने के लिए, इसके अलावा और कुछ नहीं है। अब जो अंतिम प्रश्न है वो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है और हर किसी के माइंड में ये एक ही सवाल है कि आखिर रिजल्ट कब आएगा। काफ़ी धरने दे दिए, प्रदर्शन कर दिए, ज्ञापन भी प्रस्तुत कर दिए और हर तरीके की कोशिश कर ली छात्रों ने, लेकिन अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया गया है विभाग की तरफ से। तो हर किसी के मन में यही बात चल रही है कि आखिर रिजल्ट कब आएगा। तो अभी कुछ दिनों पहले ही, कल या परसों के अंदर ही विभाग ने जानकारी दी है कि सात से आठ दिनों के अंदर आपका रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है, यानी कि उनकी मंशा अभी भी रिजल्ट को लेकर बिल्कुल भी साफ नहीं है। आगे देखें तो बेनीवाल ने वापस धरना देने की धमकी दे दी है कि हम बारह से पंद्रह जनवरी के बीच में वापस धरना देंगे, यानी कि उनको भी उम्मीदें बहुत कम है कि रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो अभी रिजल्ट को लेकर कोई बड़ी खबर नहीं है। मैं आप लोगों को कह दूं कि कल रिजल्ट आ जाएगा, परसों आ जाएगा। विभाग ने तो यही कहा है कि सात से आठ दिनों के अंदर आपको रिजल्ट जो जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक कोई पुख्ता खबर इससे रिलेटेड कुछ भी नहीं है। आप लोगों का रिजल्ट कल भी आ सकता है और पाँच से दस दिन भी लग सकते हैं। तो अभी रिजल्ट के बारे में कुछ कहना मेरे हिसाब से सही नहीं होगा क्योंकि कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं है और अगर ऑफिशियल जानकारी भी आती है तो उसकी कोई पुख्ता सच्चाई नहीं है, उसके ऊपर विश्वास नहीं है कि क्या सच में विभाग जो है वो जारी कर देगा क्या रिजल्ट। तो ये अपना आज का सारा विश्लेषण था। अगर आप लोगों को वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप लोगों के यही सवाल है और जो आप लोगों के आंसर है इन सवालों के या जो भी डाउट है उनको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों का सपोर्ट हमें भी जरूरत है आप लोगों के सपोर्ट की, और वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।